अर्जी दो परकार की होती है एक संकट की अर्जी एक वह अर्जी अर्जी लगते ही पहली बात क्या जज माराज ने केस एडमिट किया या खारीज ही कर दिया एडमिट ही नहीं किया तो इसका मतलब आपके केस में दम नहीं है आप बकवास कर रहे हो बकवाद कर रहे हो आप बेफिजुर का कोर्ट का समय खराब कर रहे हो नहीं जी मेरे केस में तो दम है एडमिट कर लिया एडमिट कर लिया आप याची का करता हैं आप अपिलेंट हैं एडमिट करते ही नोटिस जाएगा सामने वाली पार्टी को रेस्पोंडेंट को यहां सामने वाली पार्टी को संकट, नेगेटिव अनर्जी, भूत परेत किया कराया उसको नोटिस जाएगा उसको पेस किया जाएगा पेस होने के बाद जज साब बताएंगे कि इसको दस हाजरी लगानी है दस डेट में ये फैसला मैं सुना दूंगा तब तक जाच बठा दी जाएगी संकट से बयान ले लिये जाएगे भेज़ा हुआ है या अपनी मर्जी से आया है या किया कराया है क्या है उसके बयान होंगे इधर से बयान होंगे बहस होगे, आर्गुमेंट होगे फैसला जाएगा